Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel PANACEA for competitive examinations and I am Piyush. तो इस पर्टिकुलर सेशन में हम कवर करने लग रहे हैं dfccil या फिर आपका NTPC CBT 2 और जो SSC होने वाला है उसके लिए general science का सेक्शन। एंड इसमें आपकी कुछ प्रीवियस ईयर्स हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं और यहाँ से क्वेश्चंस आने की प्रोबेबिलिटी, रिपीट होने की प्रोबेबिलिटी काफ़ी रहती है, because science के क्वेश्चंस आपके कहीं ना कहीं TCS के रिपीट होते दिखते रहते हैं। ठीक है, तो शुरू करते हैं इसको। आज आपका डे नंबर 2 है, यानी कि आपका सेट नंबर 2 है। सेट नंबर 1 इससे पहले I hope आपने कर लिया होगा। तो शुरू करते हैं आज का सेशन सीधा। ठीक है, चलो अब देखो आपके सामने सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है कि deficiency of which of the following nutrients is the most common cause of gittery. अब हिंदी में भी मैं आपको इसको एक्सप्लेन कर दूंगा, तो हिंदी मीडियम वाले बच्चे टेंशन मत लेना। देखो किस पोषक तत्व की कमी से क्या पूछा जा रहा है, किस पोषक तत्व की कमी से आपका जो गिटरी का रोग है, गिटरी को हिंदी में गंडमाला बोलते हैं, तो ये जो गंडमाला रोग है वो किससे हो जाता है? तो आयरन की कमी से हो जाता है, विटामिन सी की कमी से हो जाता है, कैल्शियम की कमी से, या फिर आयोडीन की कमी से। बताओ भाई इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका आयोडीन की कमी से। ठीक है, ये सबको पता ही होगा, इजी सा क्वेश्चन ही है। आयोडीन की कमी से आपका गिटरी का रोग हो जाता है और इसमें स्वेलिंग वगैरह आ जाती है आपके नेक के एरिया में। ठीक है, और ये कौन सी, इसका जो रीज़न होता है वो क्या होता है आपका इनलार्ज्ड, इनलार्ज्ड थायराइड ग्लैंड। ठीक है, जो आपकी थायराइड ग्लैंड होती है वो इसमें काफ़ी ज़्यादा स्वेल कर जाती है, बड़ी हो जाती है, इस वजह से आपका गिटरी का रोग हमें देखने को मिलता है। ठीक है, इजी सही क्वेश्चन है। अच्छा, यहाँ पर अब हमें ये तीनों दे रखे हैं, इनका देखते हैं। आयरन अगर आपका कमी, अगर आयरन की कमी आपकी बॉडी में हो जाती है तो कौन सा रोग होता है? अनीमिया हो जाता है। ठीक है, अनीमिया बेसिकली क्या होता है कि खून में आरबीसी की कमी, ये क्वेश्चन आ चुका है। अनीमिया में क्या होता है, आपका जो ब्लड है उसमें जो आरबीसी है, यानी कि आपकी लाल रक्त कोशिकाएं हैं, रेड ब्लड सेल हैं, ये थोड़ी सी कम हो जाती हैं और इन्हीं में आपको पता है ऑक्सीजन रहती है, तो ऑक्सीजन की भी इसमें कमी होने लग जाती है। ठीक है, तो आयरन की कमी की वजह से क्या होता है, अनीमिया। अनीमिया में क्या होता है बेसिकली कि आपका आरबीसी कम हो जाता है। Now vitamin C, vitamin C की कमी से आपको पता होगा स्कर्वी हो जाती है। ठीक है, क्या होता है, स्कर्वी हो जाती है, वी लिखा हुआ है। स्कर्वी में क्या होता है कि आपका जो भी मसल पेन है, ठीक है, मसल पेन होना स्टार्ट हो जाता है, या फिर आपका जॉइंट पेन होना शुरू हो जाता है, ब्रशिंग हो जाती है बॉडी में, तो ये सब होता है। Then calcium की कमी से एक होता है रोग, अगर आपको आ, इसको नोट डाउन कर लेना, ठीक है, अगर कभी पूछ लिया, हाइपोपैरा, क्या बोलते हैं इसको, हाइपोपैराथायराइड, ठीक है, हाइपोपैराथायराइडिज्म, ये होता है आपका कैल्शियम की कमी से। या फिर अगर ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि कैल्शियम की कमी से कौन सा रोग होता है, या फिर कैल्शियम की कमी को क्या बोलते हैं, ठीक है ना, तो कैल्शियम की कमी को एक नाम दिया जाता है हाइपोकैल्सीमिया, ठीक है ना, हाइपोकैल्सी, सॉरी मेनिया नहीं मिया, हाइपोकैल्सीमिया जो है आपका कैल्शियम की जब कमी हो जाती है ना बॉडी में, उस कंडीशन को बोला जाता है। और इसकी कमी से ये आपका बॉडी में एक, एक आपको ये देखने को मिलेगी अगर आपकी बॉडी में कैल्शियम की कमी हो जाती है, इससे ऑस्टियोपोरोसिस वगैरह होना स्टार्ट हो जाता है, हाइपोपैराथायरॉयडिज्म। क्लियर है? चलो अगले वाले क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो यहाँ पे क्या पूछ रहा है, which of the following is a fat soluble vitamin that plays a role in blood clotting, bone metabolism and regulating blood calcium levels. तो क्वेश्चन आपके लिए ये दो तरीके से इंपॉर्टेंट है। पहला तो ये कैसा है, फैट सॉल्युबल विटामिन है, और इसके अलावा ये ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करता है, बोन के मेटाबॉलिज्म में हेल्प करता है, और जो ब्लड का कैल्शियम लेवल है उसको रेगुलेट करता है। विटामिन, विटामिन सी है, बी है, के है या ए है। अब ये तो बहुत ही ईजी हो गया दोनों तरीके से आपके लिए। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, विटामिन के। और आ, ये विटामिन के, ठीक है। और अगर आप बात करो यहाँ पे फैट सॉल्युबल, फैट सॉल्युबल कौन से विटामिन होते हैं, विटामिन ए, डी, ई, के, ठीक है। Vitamin A, vitamin D, vitamin E और विटामिन के, ये क्या होते हैं, फैट सॉल्युबल होते हैं। देन आपका जो वाटर सॉल्युबल होते हैं, ठीक है, वाटर सॉल्युबल होता है आपका बी, बी के जितने भी हैं, B one, B two, B three, है ना। ऐसे B one, B two, B three, B four exist नहीं करते ज़्यादा। तो एक चीज़ याद रखना, बी में आपके कितने विटामिन होते हैं, B one, B two, B three exist करते हैं। एक बार लिख लो यार इसको, है ना, इसमें काफ़ी कंफ्यूजन होता है। देखो बी वन होता है, बी टू होता है, देन आपका बी थ्री होता है और बी फोर नहीं होता है, बी फाइव होता है आपका, देन बी सिक्स होता है, बी सेवन होता है और बी एट नहीं होता है, बी नाइन होता है। क्लियर है। देन इसके बाद आपका बी ट्वेल्व होता है। ये होते हैं आपके विटामिन बी में टोटल एट विटामिन, और इन सभी को अगर मैं मिला के बोलना चाहूँ तो इसको बोला जाता है विटामिन बी कॉम्प्लेक्स। क्लियर है। तो ये याद रखना, टोटल विटामिन बी में कितने टाइप होते हैं, आठ टाइप होते हैं। देन आपका ये सी, ये जो होते हैं ये आपके वाटर सॉल्युबल हो गए। एंड इसमें आपका देखो विटामिन ए वाटर सॉल्युबल है, लेकिन बात क्या हो रही है यहाँ पे ब्लड क्लॉटिंग करने की, तो आपको पता है ब्लड क्लॉटिंग कौन सा करता है, विटामिन के करता है, ठीक है। अब विटामिन के ना एक चीज़ प्रोड्यूस करता है ब्लड क्लॉटिंग वगैरह के लिए, इसका आ, क्या बोलते हैं उसको, ये करता है प्रोथ्रोम्बिन को प्रोड्यूस, ठीक है ना। प्रोटीन होती है ये प्रोथ्रोम्बिन, क्लियर है। क्या प्रोड्यूस करता है विटामिन के, प्रोथ्रोम्बिन को करता है। ये क्वेश्चन पूछा गया है, याद रखना। प्रोथ्रोम्बिन हिंदी में भी प्रोथ्रोम्बिन होता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगले क्वेश्चन पे आ रहे हैं, which are the three types of heterotroph. ये क्वेश्चन देखना बड़े ही ध्यान से, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है ये। इन्होंने पूछा कौन से तीन टाइप के हेट्रोट्रॉफ होते हैं। हेट्रोट्रॉफ का मतलब हिंदी में होता है कौन से तीन तरह के परपोषी हैं, ठीक है। तो परपोषी हैं, which of the following is not one of them, यानी कि तीन तरह के हेट्रोट्रॉफ होते हैं, इनमें कौन सा इनमें से तीनों में से नहीं है, है ना। तीन जो है वो इसमें हेट्रोट्रॉफ है, चौथा नहीं है। अब अगर आप देखोगे तो हेट्रोट्रॉफ जो है, हेट्रोट्रॉफ को ही कंज्यूमर बोला जाता है, ठीक है। फूड चेन में जो कंज्यूमर्स होते हैं वही हेट्रोट्रॉफ होते हैं, यानी कि ये ऑटोट्रॉफ को खा रहे होंगे या फिर किसी और को खा रहे होंगे। तो ये जो लिखे हुए हैं ना कार्निवोरस, ऑमनीवोरस, हर्बीवोरस, ये क्या है, types of types of heterotroph हैं। ये चीज़ याद रखना। वैसे इसमें एक और होता है जिसको हम पैरासाइट बोलते हैं, ठीक है। टोटल अगर देखा जाए थोड़ा सा इसको एक्सटेंडेड वे में, तो एक पैरासाइट को भी हम लेके चलते हैं।
खैर, आपका जो कंज्यूमर है, कंज्यूमर ये कोई टाइप नहीं है हेट्रोट्रॉफ का, ये हेट्रोट्रॉफी लिखा हुआ है, ठीक है। तो कंज्यूमर जो है वही हेट्रोट्रॉफ होते हैं, तो ये टाइप नहीं है। कुछ बच्चे इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, सोचते हैं कि जो एग्जामिनेशन है इसने गलत आंसर दे दिया और इसके ऊपर आप क्या करोगे भाई, ऑब्जेक्शन उठा दोगे। नहीं उठा सकते हो डियर, यहाँ पे आपसे टाइप पूछा है और कंज्यूमर कोई टाइप नहीं होता हेट्रोट्रॉफ का, ये एक सिनोनिम इसे बोल दो आप, ठीक है ना, समानार्थी हेट्रोट्रॉफ का। क्लियर है, बात समझ में आ गई क्या? चलिए अगले वाले पे आते हैं। और याद रखना कि जो फूड चेन में कंज्यूमर्स होते हैं वो जितने अलग-अलग टाइप के लोग होते हैं उन सबको खा सकते हैं, ठीक है ना। कंज्यूमर वो है जो ऑटोट्रॉफ को भी खा सकता है, कार्निवोर्स को भी खा सकता है, ओमनीवोर्स को भी खा सकता है और हर्बीवोर्स को भी खा सकता है, ठीक है। चलिए आते हैं नीचे फोर्थ नंबर पे। देखो यहाँ पे क्या है आपका, which vitamin is prepared by our body in the presence of sunlight. पूछ रहा है कि आपका इनमें से, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन का निर्माण सूर्य की उपस्थिति में किया जाता है, ठीक है ना। सूर्य, सनलाइट को आप क्या बोलोगे, सूर्य प्रकाश बोल दो, ठीक है। तो सूर्य प्रकाश की प्रेजेंस में जो है आपका कौन सा विटामिन हमारी बॉडी प्रिपेयर करती है, इजी है, कौन सा करती है भाई, विटामिन डी प्रिपेयर करती है हमारी बॉडी। अच्छा आपको पता है हमारी बॉडी, ये जो आपका विटामिन डी होता है ना वो सनलाइट में नहीं होता है, आपको पता है ना ये चीज़? अच्छा नहीं पता है तो इसको एक बार लिख लो, ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि विटामिन डी जो है वो सनलाइट में नहीं होता है। जैसे ही सनलाइट हमारी बॉडी पे पड़ती है ना तो हमारी बॉडी में क्या होता है, एक प्रोटीन होता है, ठीक है। हमारी बॉडी में क्या होता है, एक प्रोटीन, या फिर इसको प्रोविटामिन भी बोलते हैं, ठीक है, प्रोविटामिन बोल दो या फिर प्रोटीन बोल दो। इस जिसका नाम क्या होता है, इसको बोलते हैं हम डी एच सी। इसका फुल फॉर्म होता है डी एच सी का डी हाइड्रो डी हाइड्रो कोलेस्ट्रॉल, ठीक है, डी हाइड्रो कोलेस्ट्रॉल। अब ये हमारी बॉडी में जो है प्रेजेंट होता है, ये प्रोटीन है या प्रोविटामिन है। जैसे ही हमारी बॉडी के ऊपर सनलाइट पड़ी वो क्या करती है, इस सेवन, ये बेसिकली सेवन डी एच सी होता है, ठीक है, सेवन डी हाइड्रो कोलेस्ट्रॉल होता है। नाउ इसके ऊपर जैसे ही सनलाइट पड़ी तो ये क्या कर देगा, जो यूवी रेज हैं सनलाइट की उनको डी थ्री विटामिन में कन्वर्ट कर देगा। कौन से विटामिन में, विटामिन डी थ्री में। और जो विटामिन डी थ्री होता है ये विटामिन डी का सबसे एक्टिव पार्ट होता है। तो विटामिन डी का most active most active form जो होती है उसे डी थ्री बोला जाता है, ठीक है। तो एक्चुअली में हमारी बॉडी में जो प्रोड्यूस होता है वो विटामिन डी थ्री प्रोड्यूस होता है और बस वही फिर हमारी बॉडी में काम कर रहा होता है। इसको क्या बोलते हैं, चैल्को कैल्सीफेरॉल। जो विटामिन डी का नेचुरली अकरिंग फॉर्म होता है ना, जो विटामिन डी का नेचुरली अकरिंग फॉर्म होता है उसको बोला जाता है चैल्को चैल्को कैल्सीफेरॉल, ठीक है। ये इसका केमिकल नेम है। कौन से का, नेचुरली अकरिंग, जो आपका नेचुरली अकरिंग विटामिन डी होती है, ठीक है। तो ये याद रखना कि सूर्य की किरणों में नहीं होता है कि भाई विटामिन डी सूर्य की किरणों से आया और हमारी बॉडी में चला गया, ठीक है, हमारी बॉडी में कन्वर्ट हो जाता है वो। खैर अगले वाले क्वेश्चन पे आते हैं, फिफ्थ वाला देखो, which of the following has the highest protein content per gram. अब देखो ये यार आ, आ, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और ये क्वेश्चन जो है रिपीट होने के चांसेस हैं, ये आपका क्वेश्चन दो दो एग्जाम में देखा गया है। क्या पूछ रहा है कि हाईएस्ट प्रोटीन कंटेंट पर ग्राम कहाँ पे होता है। अच्छा आपको ये पता है, इंग्लिश का एक बात बताता हूँ, ये जो ये, ये जो लिखा हुआ है ना, इसे हम कंटेंट बोलेंगे। एक होता है कंटेंट, कंटेंट होता है जो चीज़ क्रिएट करके आपको डिलीवर की जाए, जैसे मैं कंटेंट मैंने बना दिया आपका, ये जो वीडियो बनाई ये कंटेंट है मेरा। और ये जो कंटेंट होता है, कंटेंट होता है कि एक, एक आपको सेटिस्फैक्शन मिल गया, ठीक है, तो उसको बोलते हैं content. I am contented by your work, ठीक है, ऐसा, तो वो क्या हो जाएगा कंटेंट। ये हो गया कंटेंट, तो इसके अंदर क्या होगा, कंटेंट बोलेंगे इसको। दोनों की स्पेलिंग एक ही होती है, प्रोनाउंसिएशन अलग-अलग होता है। मुझे पता है कई लोगों को ये थोड़ा डाउट होता है, कंटेंट बोलें कंटेंट बोलें, अब क्लियर हो गया होगा। खैर, which of the highest protein content per gram किस में होता है, तो सोयाबीन में होता है, याद रखना, ठीक है, किस में होता है, सोयाबीन में। एक बार इसे लिख लो, सोयाबीन की अगर हम बात करें ना तो इसके 100 ग्राम में 36 ग्राम प्रोटीन होता है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा कंटेंट पाया जाता है सोयाबीन में, किसका कंटेंट नहीं कंटेंट, ठीक है, 30 ग्राम कंटेंट पाया जाता है किसका, हाईएस्ट प्रोटीन का, सॉरी, आउट ऑफ 100 ग्राम, ठीक है। तो ये बात है। देन अगर हम बात करते हैं एप्पल की, एप्पल में सबसे ज़्यादा क्या पाया जाता है, तो एप्पल में पाया जाता है एंटीऑक्सीडेंट्स, ठीक है ना, क्या पाए जाते हैं, एंटीऑक्सीडेंट्स। अगर आपसे कहीं पूछ ले एंटीऑक्सीडेंट्स सबसे ज़्यादा किसमें पाए जाते हैं, एप्पल में। देन अगर वीट में पूछे क्या पाया जाता है, तो वीट में पाया जाता है कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। देन अगर आपसे पूछ ले कि भाई ग्राउंड नट, ग्राउंड नट को हिंदी में मूंगफली बोलते हैं, ठीक है, मूंगफली में सबसे ज़्यादा आपका पाया जाता है नाइसिन, ठीक है, कौन सा विटामिन पाया जाता है, नाइसिन। अभी नाइसिन किसका केमिकल नेम है, चलो बताओ, मैं आपको केमिकल नेम लिख रहा हूँ, आपको विटामिन के नाम बताने हैं, बताओ भाई। नाइसिन लिख दिया मैंने, थायामीन होता है आपका मूंगफली में, थायामीन होता है। देन आपका विटामिन राइबोफ्लेविन भी होता है, ठीक है, राइबोफ्लेविन। देन आपका इसमें होता है बी सिक्स होता है एक, ठीक है, बी सिक्स होता है और ई होता है। इन दोनों के आप मुझे केमिकल नेम बताओ, इनके आप मुझे कॉमन नेम बताओ। चलो ये आपका रिवाइज भी हो जाएगा इससे। एंड इसमें क्या पाया जाता है, एक पेंटोथेनिक एसिड भी पाया जाता है ग्राउंड नट में, ठीक है, पेंटोथेनिक एसिड, लेकिन ये पूछा नहीं जाता ज़्यादा, ज़्यादातर आपके विटामिन ही पूछे जाते हैं, तो याद रखना ये ग्राउंड नट यानी कि ये मूंगफली में ये सब चीज़ें पाई जाती हैं, यानी कि मोस्टली विटामिन आपके मूंगफली में मिल जाते हैं। चलिए खैर अगले वाले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स देखो यहाँ पे क्या है आपका, cobalamin is the scientific name of vitamin. अब देखो साइंटिफिक नेम यार, साइंटिफिक नेम नहीं, इसे बेसिकली केमिकल नेम बोलना ज़्यादा बेटर रहेगा। बताओ भाई केमिकल नेम कौन से विटामिन का है, कोबालामाइन। चलो भाई बताओ फटाफट से। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर हो जाएगा कोबला विटामिन बी ट्वेल्व, ठीक है ना। विटामिन बी ट्वेल्व को वैसे साइनो कोबालामिन बोलते हैं, ठीक है, साइनो कोबालामिन बोलते हैं, बट स्टिल ऑप्शंस में गिवन ऑप्शन में यही मोस्ट अप्रोप्रिएट है। अच्छा बी वन को क्या बोलेंगे, बी वन को बोलते हैं थायमीन, जो मैंने अभी आपको ऊपर बताया था, ठीक है। चलो खैर आगे, अच्छा एक चीज़ और, ये ग्राउंडनट में आपका बी नाइन भी होता है जिसे हम फोलेट बोलते हैं। देखो ग्राउंडनट में आप यहाँ पे बी नाइन भी ऐड कर लो, इसे बोला जाता है फोलेट, है ना। चलो आगे आते हैं, अगर हम बात करें, चलो इनके मैं आपको केमिकल नेम बता देता हूँ। विटामिन सी को क्या बोलते हैं, बोलो फटाफट से।
एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक है। अब कोरोना भी जाके गया है तो ये तो सबको पता ही होना चाहिए। एस्कॉर्बिक एसिड हमें किसमें मिलता है? विटामिन सी में मिलता है। देन बात करें अगर विटामिन ई की, इसको बोला जाता है टोकोफेरॉल, ठीक है। क्या बोलते हैं इसका केमिकल नेम को? टोकोफेरॉल। आई होप आपको ये सब याद होगा, अगर नहीं है तो जाके फटाफट से सारे विटामिन के केमिकल नेम और उनसे ये डेफिशिएंसी कौन कौन सी होती है याद कर लो, ठीक। चलो यहाँ से क्वेश्चन आता ही आता है। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो, अब इसमें पूछ रहा है कि dash are following, dash are commonly known as comb jellies. तो कॉम्ब जेलीज के नाम से किसको जाना जाता है? ये क्वेश्चन तो काफ़ी आता रहा है एग्जाम्स में, आई होप आपको पता होगा। बताओ फटाफट से इसका राइट आंसर क्या है। तो भाई ये बोला जाता है टेनो, ये जो आपके टेनोफोरास होते हैं, ठीक है, टेनोफोरास। और टेनोफोरास के अंदर याद रखना एक सेल होती है, क्या होती है? स्टिकी सेल प्रेजेंट होती है, जिसको क्या बोलते हैं? कोलोब्लास्ट बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं इसको? कोलोब्लास्ट। ये भी इसके अंदर प्रेजेंट होती है। कॉम्ब जेलीज आती हैं आपकी टेनोफोरास में, और एक नाम से और इसको जाना जाता है, जैसे कि इसको लिख लो यहाँ पे सी गूस बेरीज, ठीक है, सी गूस बेरीज। अच्छा ये जो है आपका इंग्लिश में ही रहेगा, आप कॉम्ब जेलीज को कॉम्ब जेलीज ही बोलेंगे, बस हिंदी में लिख देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं, एट्थ वाला क्वेश्चन देखो, the National Institute of Nutrition is located in. तो आपका जो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूट्रिशन है ये कहाँ पे लोकेटेड है भाई? हैदराबाद में। पता होना चाहिए, ये क्वेश्चन आ चुका है। तो ये बेसिकली अब आपका किसी में भी आ सकता है, चाहे आपका जीके के सेक्शन में आ जाए, चाहे आपका बायो में, जो general science है उसमें आ जाए। और ये किसके अंडर आता है? नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूट्रिशन, ये आता है आईसीएमआर के अंडर। आईसीएमआर बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहा है कोरोना के टाइम पे। इसका फुल फॉर्म बता दो मुझे, Indian Council of Medical Research. चलो इसका हेडक्वार्टर बताओ, इसकी इस्टेब्लिशमेंट कब हुई ये बताओ, और अगर नहीं पता है तो जाके गूगल कर लो और उसे नोट डाउन कर लो, खुद से ढूंढोगे तो ज़्यादा फायदेमंद रहेगा। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं, देखो अरे ढूंढ लोगे ना, चलो अरे लिख लो यहाँ पे आप। ये क्या है आपका, इसका जो हेडक्वार्टर है वो दिल्ली में है और इसकी इस्टेब्लिशमेंट हुई है 1911 में। खुश अभी? चलो नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो क्या है अपने पास में, in which of the following type of organism autotrophic nutrition is found. तो कौन से टाइप के आपके जो जीव होते हैं उनमें स्वपोषी पोषण पाया जाता है, ये स्वपोषी बोलते हैं इसको, ठीक है। ऑटोट्रॉफिक को बोलते हैं स्वपोषी और न्यूट्रिशन को बोलते हैं पोषण। किस में पाया जाता है? फंजाई, फंजाई बोले तो हिंदी में इसको कवक बोलते हैं, ठीक है, कवक। देन आपका ये वायरस हो गया, विषाणु, प्रोटोजोआ का तो प्रोटोजोआ ही होता है, और बैक्टीरिया को बोलते हैं जीवाणु। बताओ भाई इसका राइट आंसर क्या होगा? आपका खाना कौन बनाता है खुद से, फंजाई, वायरस, प्रोटोजोआ या बैक्टीरिया? याद रखना हमेशा जो बैक्टीरिया होता है वो अपना खाना स्वयं बनाता है, यानी कि वो स्वपोषी होता है, ठीक है। किससे बनाता है? ये लाइट एनर्जी से बनाता है बैक्टीरिया। किससे बनाता है? लाइट एनर्जी से फूड प्रिपेयर करता है अपना खुद के लिए, यानी कि बेसिकली जो एनर्जी इसको चाहिए होती है वो लाइट से ले लेता है, इसलिए हम क्या बोलते हैं बैक्टीरिया को? ऑटोट्रॉफ बोलते हैं, जबकि ये तीनों जो हैं ये ऑटोट्रॉफ नहीं होते हैं। क्लियर? याद रखना हमेशा।
नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आ रहे हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो, which of the following vitamin is related to osteoporosis. अब देखो ऑस्टियोपोरोसिस एक तो आपका हो गया, अगर मिनरल में पूछे, मिनरल में आपका कैल्शियम बता सकते हो आप, ठीक है, कैल्शियम की बहुत ज़्यादा कमी हो जाती है तो ऑस्टियोपोरोसिस देखने को मिलता है। अगर विटामिन की बात की जाए तो बताओ इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए, तो ये होता है आपका विटामिन डी। अब विटामिन डी भी पता क्यों होता है, चलो पहले तो विटामिन ये सारे बी ए सी डी का आप मुझे बी ए का तो खैर अलग होते हैं, इसके आठ यहाँ पे कॉम्प्लेक्स होता है, बी कॉम्प्लेक्स के आठ यहाँ पे टाइप्स होते हैं, वो तो चलो ठीक है। या आप मुझे ए सी डी का यहाँ पे केमिकल नेम बताओ फटाफट से। खैर विटामिन डी में मैं क्या बोल रहा था आपसे, हाँ विटामिन डी का जो काम होता है ना, ये इंटेस्टाइन में जो आपका कैल्शियम होता है उसको स्टोर करने में हेल्प करता है। अब ये जो बेसिकली आपकी कमी है ना, ये कैल्शियम से रिलेटेड है, बिकॉज जैसे ही विटामिन डी कम होगा आपकी बॉडी में कैल्शियम स्टोर कम होगा, कैल्शियम स्टोर कम होगा तो वो ऑस्टियोपोरोसिस में रिजल्ट करेगा, ठीक है। तो बिल्कुल रिलेटेड चीज़ें हैं, कोई इसमें डाउट होना नहीं चाहिए। मैंने आपको कैल्शियम बता दिया, वैसे आपको ये याद रहेगा कि विटामिन डी का काम क्या है, वो इंटेस्टाइन में कैल्शियम स्टोर करने का काम करता है। बेसिकली इंटेस्टाइन में जो एब्जॉर्व करते हैं ना, स्टोर क्या करते हैं, एब्जॉर्व करते हैं कैल्शियम को, वो आपका विटामिन डी की हेल्प से ही होता है। केमिकल नेम बता दो सबके फटाफट से। हम्म, तो ए तो होता है आपका रेटिनॉल, ठीक है ना, ए को क्या बोलते हैं, रेटिनॉल बोलते हैं। सी तो मैंने आपको ऊपर ही बताया एस्कॉर्बिक एसिड होता है। देन डी को बोला जाता है आ, ये यार चलको नहीं, आई थिंक कोलो होता है, ठीक है, ये चेक कर लेना एक बार, शायद कोले कैल्सी कोले कैल्सीफ्रॉल होता है, ठीक है, चलको कैल्सीफ्रॉल नहीं होता है। इसका एक बार चेक कर लेना, मैंने शायद आपको ऊपर चलको बता दिया, चलको नहीं होगा, कोले होगा, ठीक है, कोले कैल्सीफ्रॉल। या नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं, इलेवेंथ वाला देखो, which instrument is used to measure the intensity of light produced by an unknown source in terms of standard source. Hindi में चलो सुन लो इसको। तो यार अननोन को क्या बोलेंगे, अज्ञात। हाँ देखो ऐसा हो जाएगा ये आपका क्या बनेगा, किसी अज्ञात स्रोत से निर्मित, ठीक है, किसी अज्ञात स्रोत से प्रोड्यूस्ड बोले तो निर्मित प्रकाश की तीव्रता को मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना। क्या बोल रहा है कि प्रकाश की तीव्रता, हिंदी में सुन लिया ना सबने, तो बताओ भाई किसी एक आपका अज्ञात स्रोत है, उसने किसी प्रकाश की तीव्रता को मापना है तो हम किसका उपयोग करेंगे, तो इसका राइट आंसर होगा फोटोमीटर का। क्लियर है। कैलिपर्स अगर हम बात करते हैं तो कैलिपर्स का यूज किया जाता है किसी ऑब्जेक्ट की डायमेंशन को मापने के लिए या फिर नापने के लिए। क्या लिखोगे, to measure dimension of an object. इसका हिंदी में लिख लो बीमाएं, ठीक है, हिंदी में बोलते हैं बीमाएं। किसी भी ऑब्जेक्ट बोले तो वस्तु, किसी वस्तु की बीमाएं नापने के लिए एमीटर होता है आपका किसी भी करंट को मेजर करने के लिए। मेजरिंग करंट, करंट को हिंदी में क्या बोलेंगे, करंट को हिंदी में कुछ बोलते हैं क्या, चलो कमेंट करके बताना मुझे आप लोग, ठीक है। आई डोंट नो कि आप देखो डायनामो, जो डायनामोमीटर है, डायनामोमीटर का यूज किया जाता है, ये लिख लो फॉर मेजरिंग For measuring mechanical force, ठीक है, जो मैकेनिकल फोर्स होती है, मैकेनिकल फोर्स या फिर मैकेनिकल आप पावर बोल सकते हो, ठीक है, जो पावर या फोर्स है उसको मेजर करने के लिए आपका यूज करते हैं डायनामोमीटर का। और जो ये पावर होती है ना वो torque into torque multiplied by angular speed होती है, ठीक है, torque multiplied by angular speed. तो ये खैर फॉर्मूला नहीं आएगा आपके में, छोड़ो, ये याद नहीं करना, बस याद रखो डायनामोमीटर जो है वो आपका मैकेनिकल फोर्स को मेजर करने के लिए हम यूज करते हैं। Next question is fulminology is the study of. आपको याद है आपके एग्जाम में पूछा गया था कि आ, क्या पूछा था आपका, सिल्क वाला पूछा था, है ना। चलो बताओ कमेंट करके सिल्क की स्टडी को क्या बोला जाता है, सॉरी सिल्क की, सिल्क वॉर्म्स की जो प्रोसेस होती है उसको क्या बोला जाता है। मैंने बहुत अच्छे से कराया है कैसे कैसे प्रोसेस होती है ये। तो फल्मिनोलॉजी की बात कर रहे हैं, फल्मिनोलॉजी किसकी स्टडी होती है, तो किसी को पता है तो फटाफट से पहले कमेंट करो। हम्म, तो ये होती है आपकी लाइटनिंग की, ठीक है ना। लाइटनिंग क्या होता है, जो बिजली गिरती है ना, बिजली, बिजली, तो बिजली जो गिरती है उसकी स्टडी को हम बोलते हैं फल्मिनोलॉजी। वॉल्केनिक इरप्शंस की जो स्टडी होती है उसको वोल्केनोलॉजी बोलते हैं, बहुत ही ईजी है वोल्केनोलॉजी। देन जो आपका एटमॉस्फेयर की स्टडी है उसको बोला जाता है मीटियोरोलॉजी, ठीक है। क्या बोलते हैं भाई, मीटियोरोलॉजी, मी टी, यहाँ पे ओ आएगा, then R O L O G Y, ठीक है, ये होती है इसकी स्पेलिंग। देन नेचुरल गैसेस की तो आ, कोई स्टडी स्टडी होती नहीं है, ये बस इसकी एनालिसिस किया जाता है नेचुरल गैसेस का, तो ये तो कोई मतलब ही नहीं है इसका। अगले क्वेश्चन को देखो, यहाँ पे बोल रहा है कि the lens type commonly used for correcting presbyopia. ये तो मैंने आपको करा रखा है बहुत अच्छे से। प्रेस बायोपिया को करेक्ट करने के लिए हम कौन से टाइप का लेंस यूज करते हैं, बाईफोकल, सिलेंड्रिकल, कॉन्वेक्स या कॉन्केव। हम्म, और आपका सिलेंड्रिकल होता है हिंदी में बेलनाकार, और जो कॉन्वेक्स है इसको बोलते हैं उत्तल, ठीक है ना, उत्तल लेंस, और इसको कॉन्केव को बोलते हैं अवतल लेंस। खैर बताओ इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, आ, इसका हो जाएगा बाईफोकल लेंस, ठीक है। बाईफोकल लेंस का जो यूज किया जाता है वो प्रेस बायो की बायोपिया को करेक्ट करने के लिए हम करते हैं। कॉन्वेक्स लेंस का हम किसको करेक्ट करने के लिए यूज करते हैं, तो इसका यूज किया जाता है जो आपकी लॉन्ग साइटेडनेस है, ठीक है, किसको करेक्ट करने के लिए, लॉन्ग साइटेडनेस को। और जो कॉन्केव मिरर होता है इसका यूज करते हैं हम आपका जो शॉर्ट साइटेडनेस होती है, ठीक है, शॉर्ट साइटेडनेस। अच्छा, शॉर्ट साइटेडनेस को बोलते हैं मायोपिया, इसको बोला जाता है मायोपिया, और इसको बोला जाता है हाइपरमेट्रोपिया, हाइपरमेट्रोपिया, ठीक है, लिख लेना अच्छे से। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं। अच्छा, सिलेंड्रिकल लेंस का यूज किया जाता है एस्टिग्मेटिज्म के लिए, ये लिख लो यहाँ पे, इसका यूज किया जाता है एस्टिग्मेटिज्म। वैसे मैंने आपको पूरा करा ही रखा है, पता नहीं है बार बार बताओ। प्रेस बायोपिया, बाईफोकल और एस्टिग्मेटिज्म आपका सिलेंड्रिकल। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं, फोर्टीन देखो, what will be the size of image formed by a concave mirror when a object is placed between pole and focus. और पता है क्वेश्चन आपका किसमें आया था, एमटीएस, जो सबसे नीचे की पोस्ट होती है ना, उसमें आया था ये क्वेश्चन। अब बताओ क्या क्वेश्चन पूछ लिया कि कौन, ये जो आपका कॉन्केव मिरर में कहाँ पर इमेज फॉर्म होगी अगर ऑब्जेक्ट डाला गया है पोल एंड फोकस के बीच में। तो लिखो भाई इसको, चलो मैं आपको सारी कंडीशन इसकी करा देता हूँ, नोट डाउन कर लो। कॉन्केव, तो सबसे पहले तो इसका डायग्राम बनाना पड़ेगा। अब देखो इसमें यार बड़ी झंझट है, मुझे बचपन में बड़ा मज़ा आता था ये सब डायग्राम बनाने में, अब तो बड़े गंदे गंदे से बनते हैं। देखो अब ये क्या है, अपना कॉन्केव मिरर है। यहाँ पे आपका पहली कंडीशन क्या होती है, पहली वाली लाइन, कलर चेंज कर लेते हैं, ग्रीन कलर लेंगे। और यहाँ पे क्या कहा मैंने कि एक रे आ रही है parallel to the principal axis. ये जो आपकी एक्सेस है ना, ये वाली एक्सेस, ये प्रिंसिपल एक्सेस है, इसके ये रे नहीं है, ये एक्सेस है, ठीक है ना, तो इसमें एरो बनाना ठीक नहीं रहेगा। ये हमारी रे चली आ रही है, ठीक है, ये प्रिंसिपल एक्सेस के पैरेलल रे आई, तो ये कहाँ से पास हो जाएगी, यहाँ पे आपका होता है पी, ठीक है, यहाँ पे आपका हो जाएगा let us से फोकस, एंड ये हो गया आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक है, सी होता है सेंटर ऑफ कर्वेचर, एफ होता है फोकस, देन आपका पी हो जाता है पोल, ठीक है। अब देखो यहाँ पर क्या हो गया, ये आपकी पैरेलल आई और ये कहाँ से निकल जाएगी, ये निकल जाएगी फोकस से, ठीक है ना, कहाँ से निकल गई, फोकस से निकल जाएगी। एक चीज़ ये याद रखना। दूसरी कंडीशन क्या होती है आपकी कि रे आई, अब इसका अपोजिट हमेशा ट्रू होता है। जैसे अगर कोई रे आपकी फोकस से आती है, है ना, लेटेस्ट से मैंने क्या बोला एक कंडीशन में कि आपका अब जो रे आ रही है वो फोकस से आ रही है, तो वो क्या होगी, वापस चली जाएगी प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल में, ठीक है, तो दोनों वाइस वर्सा ट्रू होते हैं। सेकंड कंडीशन क्या होती है आपकी, कोई रे क्या करे, सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास हो जाए, ये रे आ रही है सेंटर ऑफ कर्वेचर से गई, तो सेंटर ऑफ कर्वेचर से जो भी रे जाएगी वो सीधी निकल जाएगी, ठीक है, उसका कहीं डिफ्लेक्शन नहीं होगा, वो स्ट्रेट आपकी पास हो जाएगी, यानी कि यहाँ से जाएगी और जब वो रिटर्न होगी ना, जैसे ये तो आ रही है, और जब वो आपका रिफ्लेक्शन के बाद रिटर्न होगी तो वो इसी लाइन पे आपका रिटर्न हो जाएगी, यानी कि सेम सेम पाथ पे, ठीक है। चलो, यानी कि इंसिडेंट रे और जो आपकी रिफ्लेक्टेड रे होती है दोनों का पाथ सेम होता है, ठीक है ना। चलो ये दूसरी कंडीशन हो गई। तो ये तो हो गई आपकी तीन रेस की कंडीशन। चौथी रे की कंडीशन क्या होती है कि जब भी आपकी रे, याद रखना, जैसे जब भी रे हमारी यहाँ से आती है, ठीक है, ये क्या हुई आपकी इंसिडेंट रे। जब भी रे कोई आ रही होती है ना, मेरी थोड़ी सी ये रे कैसी सी हो गई है, थोड़ी स्ट्रेट रे होगी, है ना। अब ये जो है आपकी इंसिडेंट रे है, क्या होगी हमारी इंसिडेंट रे जब भी रे कोई आ रही है, और ये क्या होगा यहाँ से रिफ्लेक्ट होके चली जाएगी, है ना, कोई इश्यू नहीं है। जब भी रिफ्लेक्शन होता है ना, तो जैसे लेटर से यहाँ पर आपका एंगल थीटा बना है, तो यहाँ भी आपका एंगल क्या होगा, प्रिंसिपल एक्सिस से थीटा बनेगा। ये जो एक्सिस होती है इसको प्रिंसिपल एक्सिस बोला जाता है। ये जो है आपकी चार रे की कंडीशन होती है किसी भी कॉन्केव मिरर के लिए। अब इन चार कंडीशन का यूज करके हम अगर ऑब्जेक्ट को अलग अलग जगह रखते हैं तो इमेज अलग अलग जगह बनती है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कैसे कैसे इमेज बनती है, है ना। बहुत ही ध्यान से सुनना है। पहले पहली वाली कंडीशन क्या हो जाएगी हमारी कि हमारा ऑब्जेक्ट कहाँ पे है, इन्फिनिटी पे है। ये हो गया आपका मिरर और ये हो गई अपनी प्रिंसिपल एक्सिस। अब क्या हो गया, हमारा ऑब्जेक्ट बहुत दूर है, ये बहुत दूर यहाँ पे कहीं पे अपना ऑब्जेक्ट जो है खड़ा हुआ है, ये दूरी बहुत सारी है, ठीक है। ये मैंने डॉट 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 कर दिया और फिर ये आपकी रे आ रही है, ये रे आई। अब रे जो आएगी बहुत दूर वाला जब ऑब्जेक्ट होगा ना, तो रे कैसी आएगी आपकी, पैरेलल आएगी, ठीक है ना। क्या आएगी आपकी, पैरेलल। अब जब भी पैरेलल रे आती है तो आपको पता है पैरेलल आई है तो कहाँ से जाएगी, यहाँ पे आपका फोकस है, तो ये फोकस से होते हुए निकल जाएगी, तो ये निकल गई फोकस से। ऐसे ही फिर आपका क्या होगा कि ये आपका बहुत बड़ा ऑब्जेक्ट है, ऐसा होगा, है ना। ये मैं डॉट डॉट में ही रहेगा ऑब्जेक्ट क्योंकि बहुत दूर होता है। खैर अब आपका क्या होगा, ये ऑब्जेक्ट की एक रे मैंने यहाँ से निकाल दी, एक रे यहाँ से भी तो आएगी, ये आपकी रे आ गई, ठीक है, ये इस तरीके से रे आएगी और ये वाली जो रे आएगी ये भी आपकी इस तरीके से फोकस से निकल जाएगी, ठीक है। कहाँ से निकल गई भाई, फोकस से। तो आपको अब एक चीज यहाँ पे आप ऑब्जर्व कर पा रहे होगे कि जब हमारा ऑब्जेक्ट यहाँ पे रखा हुआ है बहुत दूर, देखो अब ये इसका जो साइज है ऑब्जेक्ट का बहुत बड़ा है ना, जबकि यहाँ पे अब जो बनेगी आपकी जो भी इमेज बन पाएगी वो कैसी होगी, बहुत छोटी सी होगी। तो यहाँ पे जो इमेज बनती है, इमेज देखो इमेज की क्या कैरेक्टरिस्टिक होते हैं, बनती है आपकी फोकस पे है और कैसी बनती है, छोटी छोटी बनती है, यानी कि डिमिनिश्ड बनती है, ठीक है। आपका ऑब्जेक्ट काफी बड़ा होता है बट उसकी इमेज कैसी बनेगी, छोटकू सी, यानी कि आपका पॉइंट साइज आप इसे बोल सकते हो। कैसी बनती है, पॉइंट साइज्ड बनती है। देन कैसी होती है, तो इसका जो ये इमेज बनती है वो रियल होती है एंड इन्वर्टेड होती है, ठीक है। ये याद रखना कैसी होती है, रियल एंड इन्वर्टेड। नेक्स्ट वाले पे आते हैं, सेकंड वाली कंडीशन क्या होती है। अब ये तो यार बड़ा ही देखो, अब इसे एक बार हटाते हैं फिर चीज़ों को यहीं पे समझाऊंगा। अब देखो आपका ऑब्जेक्ट कहाँ पे रखा है। दूसरा वाला केस क्या बनता है कि आपका ऑब्जेक्ट यहाँ पे सेंटर ऑफ कर्वेचर है, ये आपका फोकस है। देन आपका जो ऑब्जेक्ट है वो बहुत दूर तो नहीं है, लेकिन आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर के बाहर है, यानी कि सेंटर ऑफ कर्वेचर के, अ, कर्वेचर से दूर है। तो इसकी इमेज कहाँ पे बनेगी देखना ध्यान से। पहली वाली इसकी इमेज आई स्ट्रेट, तो कहाँ से निकल जाएगी, पैरेलल वाली आपकी फोकस से निकल जाएगी, ऐसी आएगी और ऐसी निकल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरी रे मैंने आपको सिखाया था कि जब भी आपकी इंसिडेंट रे कहाँ पे, यहाँ पे पोल पे पड़ेगी तो यहाँ से आपका सेम एंगल पे डिफ्ले-, जो है आपका ये रिफ्लेक्ट हो जाएगी इस तरीके से। नाउ अगर मैं आपसे बात करता हूँ यहाँ पे आपका जो सेंटर ऑफ कर्वेचर ना थोड़ा यहाँ बना देता हूँ, ठीक है, थोड़ा फिगर बनाने में इश्यू हो जाता है नहीं तो। ये मैंने सेंटर ऑफ कर्वेचर बनाया तो आपकी रे यहाँ से निकल जाएगी और ये मिरर ऐसा होगा तो यहाँ कहीं मिल जाएगी, ठीक है, और वो वापस आ जाएगी सेंटर ऑफ कर्वेचर से रे रिफ्लेक्ट होके यहीं से, ठीक है, जहाँ से जाती है वहीं से वापस आ जाती है। तो तीनों रे कहाँ पे मिल रही हैं, यहाँ पे मिल रही हैं, ठीक है। तो आपकी जो इमेज बनती है वो ध्यान देना कहाँ पे बनी, सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच में। ये आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर है, ये आपका फोकस है, इमेज कहाँ बन गई, इन दोनों के बीच में बन गई। और ये आपको थोड़ी बड़ी दिख रही है लेकिन एक्चुअली में जब हम अच्छे से फिगर बनाते हैं ना तो ये इमेज का साइज छोटा होता है रियल वाले से। तो इमेज के क्या कैरेक्टरिस्टिक हो गए, बनी है आपकी बीच में फोकस और focus and centre of curvature के बीच में बनती है, ठीक है। और दूसरी बात, ये आपकी रियल होती है, रियल एंड इन्वर्टेड होती है। इन्वर्टेड का मतलब होता है उल्टा बनना। अब देखो यहाँ पे इसका ये सर है, ये पैर है, इसी तरीके से इमेज का ये क्या है, ये पैर है, ये सर है। तो जहां पे अब ये सर अब उल्टा हो गया तो ये इन्वर्टेड हो गई, ठीक है। क्लियर है क्या मेरी बात इतनी सी? तो ये याद रखना। देन ये तो हो गया आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर के बाहर। अगर कोई करेक्ट आपका सिचुएशन ऐसी आ जाए कि आपका जो ऑब्जेक्ट है वो सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रखा हुआ है, ठीक है, ये है आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर और ये है आपका फोकस, ये आपका ऑब्जेक्ट रखा है सेंटर ऑफ कर्वेचर के ऊपर। यहाँ पे क्या होगा, ये इमेज, ये आपकी रे ऐसी गई इंसिडेंट रे, और यहाँ से फोकस से होके निकल जाएगी क्योंकि आपका पैरेलल जा रही है, फोकस से होके निकल गई। अब ध्यान देना थोड़ा सा, दूसरा वाला इसमें क्या फीचर होगा कि भाई जो आपकी रे, थोड़ा सा ध्यान से देखना, फोकस से जाएगी, ठीक है, कहाँ से जा रही है ये आपकी फोकस से, जो भी फोकस से जाएगी वो कहाँ से होके निकलेगी बताओ मुझे। हम्म, ये रे ऐसी आएगी, ठीक है ना, थोड़ा सा स्ट्रेट बनाते हैं तो ये ऐसी आएगी और यहाँ से जो भी फोकस से होते हुए रे निकलती है वो आपकी प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होके निकल जाएगी। ये देखो पैरेलल होके निकल गई और ये दोनों इंटरसेक्ट कहाँ कर गई, यहाँ पे, यानी कि इमेज आपकी इसकी जो होती है वो सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही बन जाती है। अगेन आपने देखा इमेज कैसी है, उल्टी है, तो इमेज के कैरेक्टरिस्टिक क्या हो जाएंगे, रियल एंड इन्वर्टेड। कैसी होती है इमेज, रियल एंड इन्वर्टेड होती है। जब आपका ऑब्जेक्ट रखा है सेंटर ऑफ कर्वेचर पे, इमेज भी सेंटर ऑफ कर्वेचर पे बनती है, देख लिया आपने। एंड एक और फीचर होती है कि इसका जो साइज होता है वो ऑब्जेक्ट के सेम होता है। अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाए कभी भी कि कौन सा ऐसा कंडीशन होती है जहाँ पे ऑब्जेक्ट की साइज और इमेज की साइज इक्वल होता है, तो वो होता है आपका जब भी ऑब्जेक्ट आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रखा जाएगा, ठीक है ना। चलो अगले वाले पे आते हैं। अच्छा ये कंडीशन क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि टेंथ क्लास में कनकेव मिरर के बारे में बताया गया है, ठीक है, और कॉन्वेक्स मिरर पे इतना उन्होंने फोकस नहीं किया, क्वेश्चंस ऐसे इसलिए कनकेव मिरर से ही बनते हैं मोस्टली, ठीक है। खैर आ, ये हो गया। अब एक कंडीशन क्या आएगी, अब अपना ऑब्जेक्ट पहले देखो इन्फिनिटी पे था, फिर आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर के थोड़ा पीछे खड़ा हुआ, फिर सेंटर ऑफ कर्वेचर पे आ गया। अब ऑब्जेक्ट कहाँ खड़ा हो जाएगा, सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच में। तो देखो इसकी कंडीशन क्या बनेगी, फिर से इसको मिटाओ यार, ये बड़ा पंगा हो गया, थोड़ा सा वेट करिए भाई। आम, तो देखो भाई यहाँ पे अब हमने क्या किया, यहाँ पे हमारा ये कॉन्केव मिरर खड़ा हो गया और ये अपना सेंटर ऑफ कर्वेचर है, ये हमारा फोकस है, यहाँ पे बीच में अब आपका ऑब्जेक्ट आ गया। ये देखो पहली पहली वाली रे कौन सी हो गई आपकी, पैरेलल गई प्रिंसिपल एक्सिस से और फोकस से होके निकल गई, ये है फोकस, ठीक है, फोकस से होते हुए निकल गई। अब दूसरी कंडीशन क्या होगी कि हम फोकस से निकाल देंगे इसको, फोकस से आपकी ये गई रे और आपका ये पैरेलल निकल जाएगी। तो इसकी आप अगर देखोगे कहाँ बनेगी ये आपका जो इमेज है, ये बन रही होगी, ये यहाँ ले लो सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक है। ये फिगर ना अब यही है कि थोड़ा सा ऐसे बनाने में दिक्कत हो जाती है। अब देखो ये इमेज आपकी यहाँ बनेगी, यानी कि एक चीज़ आपने गौर करी यहाँ पे कि जब ऑब्जेक्ट हमारा सेंटर ऑफ कर्वेचर के बाहर था तो उसकी इमेज बन रही थी सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच में। जब ऑब्जेक्ट आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच में है तो इसकी इमेज कहाँ बन रही है, सेंटर ऑफ कर्वेचर के बाहर, यानी कि outside the centre of curvature. और यहाँ आप एक चीज़ और ऑब्जर्व करोगे, ऑब्जेक्ट छोटा सा है, इमेज बड़ी बन रही है, क्योंकि जो दूर होगा वो बड़ा होगा, याद रखना। इन केसेस में ऊपर वाले में वो तो मैंने मिटा ही दिया। देखो क्या होता है ऊपर जो भी केस ऐसा होता है, जो भी आपका दूर होगा ना वो बड़ा होगा, ठीक है। पहले जब ऑब्जेक्ट दूर था, इमेज यहाँ बन रही थी पास में, तो ऑब्जेक्ट बड़ा रहता था, लेकिन जैसे ही ऑब्जेक्ट पास आता जाएगा इमेज दूर बनती जाएगी, तो इमेज बड़ी होती जाएगी, ठीक है। बेसिक सा कॉन्सेप्ट है, याद रखना, ये सब लिखा नहीं है कहीं भी, लेकिन ऑब्जर्वेशन है। तो ये हो गया, क्लियर है ये सारी बातें मैंने बता दी। इमेज कैसी होगी, बड़ी होगी, रियल एंड इन्वर्टेड होगी, ये भी लिख लो, रियल एंड इन्वर्टेड होगी, कहाँ बनेगी, सेंटर ऑफ कर्वेचर के बाहर बनेगी, ठीक। चलो अब ऑब्जेक्ट हम कहाँ लेके आएंगे, अब बताओ, सेंटर ऑफ कर्वेचर से आगे आगे, अब हम फोकस पे डाल देंगे ऑब्जेक्ट को। तो देखो भाई ये आपका ऑब्जेक्ट, ये फोकस है, यहाँ पे मैंने ऑब्जेक्ट खड़ा कर दिया, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो फोकस से मैंने यहाँ पे एक, सबसे पहले तो मैं पैरेलल रे लेके गया और ये कहाँ निकल जाएगी आपकी, फोकस से होके निकल जाएगी, ठीक है, ये चली गई। अब दूसरी रे मैं कहाँ से लेके जाऊंगा कि एक काम करते हैं, यहाँ पे आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर है ना, ये ये मान लो सेंटर ऑफ कर्वेचर, मैंने एक रे मैं यहाँ पे लेके गया, ये वाली, ये मैं लेके गया सेंटर ऑफ कर्वेचर से, ठीक है। अब आप देखोगे सेंटर ऑफ कर्वेचर से जो इंसिडेंट रे जहाँ से जाती है वहीं से वापस आती है, तो ये वापस आई यानी कि ये रे यहीं चली गई। अब ये दोनों कहीं इंटरसेक्ट ही नहीं हो रहे हैं, यानी कि देखोगे आप तो दूर चले जा रहे हैं, चले जा रहे हैं, चले जा रहे हैं, तो इसका मतलब ऑब्जेक्ट कहाँ पर बनेगा आपका, इन जो आपकी इमेज है वो कहाँ पे बनेगी, इन्फिनिटी पे। तो याद रखना जब भी आपका ऑब्जेक्ट फोकस पे होता है उसकी इमेज कहाँ बनेगी, इन्फिनिटी पे। अगर ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे होगा तो उसकी इमेज कहाँ बनेगी, फोकस पे। अब इसकी इमेज कैसे बनी थी, जब ऑब्जेक्ट आपका इन्फिनिटी पे था छुटकू सी बनी थी ना, तो ऐसे ही जब फोकस पे आपका ऑब्जेक्ट होगा तो उसकी इमेज क्या बनेगी, बहुत बड़ी बनेगी, वेरी इनलार्ज्ड, ठीक है। कैसी बनेगी, वेरी इनलार्ज्ड बनेगी। क्लियर है? क्योंकि जब आपने देखा ऑब्जेक्ट बहुत बड़ा रखा था दूर पे तो उसकी इमेज कैसी बनी, छोटी सी पॉइंट साइज की बनी थी। तो ऐसी जब ऑब्जेक्ट आपका फोकस पे है तो उसकी इमेज कैसी बनेगी, बहुत बड़ी बनेगी, क्योंकि मैंने क्या बोला, जितना दूर जाओगे आप उतना बड़ा प्रोग्राम होता जाएगा, ठीक है। क्लियर है मेरी बात? फटाफट से हाँ बोलना है। अब ऑब्जेक्ट आपका लास्ट कंडीशन में कहाँ पर आ जाएगा कि फोकस और पोल के बीच में आ जाए। ये आपका पी क्या है, पोल है, है ना। तो जैसे ही आपका ऑब्जेक्ट यहाँ पे आएगा, आप देखना ये खड़ा हो गया आपका ऑब्जेक्ट, और ऑब्जेक्ट ने यहाँ पे पैरेलल देखा, और पैरेलल जो, जो आपकी रे होगी वो कहाँ से जाएगी, फोकस से, ये चली गई फोकस से। एंड दूसरी वाली रे हम डालते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर से, ठीक है। ये हो गया आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर, यहाँ ले लेते हैं, ठीक है। सेंटर ऑफ कर्वेचर ये हो गया। अब सेंटर ऑफ कर्वेचर की देखना अब ये रे कैसी जाएगी, ये आपका ऑब्जेक्ट से होते हुए यहाँ जा रही है। जैसे आप इसे पीछे करोगे इस रे को, ये जैसे ये इंसिडेंट ऐसे हो रही है, लेकिन अब जब वापस आएगी तो सेम पाथ फॉलो करेगी, तो हमने इसे पीछे बढ़ाया। पीछे देखा इन दोनों के मिलने का कोई चांस ही नहीं है, दोनों एक दूसरे से बाहर भाग रहे हैं, दोनों एक दूसरे से अपोजिट डायरेक्शन में भाग रहे हैं, कहीं मिलेंगे क्या ये दोनों? नहीं मिलेंगे। तो मैंने कहा ठीक है, इनको वर्चुअली हम आगे बढ़ाते हैं ऐसा, इसको भी मैंने आगे बढ़ा दिया, इसको भी आगे बढ़ा दिया, और इमेज हमारी यहाँ बन गई। कहाँ बन गई ये वाली इमेज भाई? ये बन जाती है। अब देखो जब भी आपकी इमेज दूसरी तरफ बनेगी, ठीक है ना, प्रिंसिपल एक्सेस में दूसरी तरफ बनेगी, तो उसको बोला जाता है ये बनी है रियल इमेज। अभी तक आपकी कैसी बन रही थी, सॉरी ये बनेगी आपकी वर्चुअल इमेज। पहले आपकी कैसी बन रही थी, सेम साइड बन रही थी, तो वो थी रियल इमेज। अब याद रखना बस एक ही केस में आपकी वर्चुअल इमेज बनती है। कौन सा केस है? जब भी आपका ऑब्जेक्ट फोकस और पोल के बीच में होगा, ठीक है। और इमेज आपकी कैसी होगी, बड़ी होगी, वर्चुअल होगी। एंड आपका देखो अब ये सीधी रखी हुई है ना, यानी कि अब आपकी इन्वर्टेड नहीं है, तो इसको क्या बोलेंगे, इरेक्ट बोलते हैं। जब इसका सर ऊपर होगा इमेज का, पैर नीचे होंगे तो इसको बोलेंगे इरेक्ट। जब भी इमेज का पैर ऊपर होंगे सर नीचे होगा, उसको बोलते हैं क्या, आ, आपका ये वर्चुअल, ठीक है, सॉरी वर्चुअल नहीं, क्या बोलते हैं वो, इन्वर्टेड, ठीक है, क्या बोलते हैं, इन्वर्टेड। याद रखना ये सारे के सारे जितने पॉइंट बताए हैं ना, नोट कर लो, क्वेश्चन यहाँ से फंसेगा और क्वेश्चन यहीं से फंसेगा, इससे बाहर नहीं फंसेगा।
तो क्वेश्चन क्या पूछा इसने, ऑब्जेक्ट को हमने डाला पोल और फोकस के बीच में। अब आपको याद है पोल और फोकस के बीच में डालोगे तो इमेज कैसी बनेगी, बड़ी बनेगी। सारी जो भी अब इसमें कुछ भी दे देता वो आपको, इनलार्ज बनेगी इमेज आपकी, रियल बनेगी, सॉरी इमेज आपकी वर्चुअल बनेगी और इमेज आपकी इरेक्ट बनेगी, ठीक है। ये सारी कंडीशन कुछ भी अब आपको उठा के दे दे आपको सब याद है, ठीक है ना। तो ये चीज़ें हैं। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं, फिफ्टींथ वाला क्वेश्चन देखो, the Tyndall effect is due to, पूछ रहा है कि जो टिंडल इफेक्ट होता है वो किसकी वजह से होता है, ठीक है। ऑप्शन है आपके स्कैटरिंग ऑफ लाइट से होता है, डिस्पर्जन से, रिफ्रैक्शन से, रिफ्लेक्शन से। हम्म अच्छा हिंदी में करना है क्या ये भी? टिंडल इफेक्ट तो आपका हिंदी में टिंडल इफेक्ट ही होता है। स्कैटरिंग को हिंदी में बोलते हैं प्रकीर्णन, ठीक है ना, क्या बोलते हैं इसको, प्रकीर्णन बोलते हैं प्रकाश का, लाइट तो प्रकाश ही है। देन डिस्पर्जन आ जाए तो डिस्पर्जन को बोला जाता है विक्षेपण, ठीक है ना, क्या बोलते हैं, विक्षेपण। देन आपका जो रिफ्रैक्शन होता है इसको हिंदी में बोलते हैं अपवर्तन, अपर, अप, अपवर्तन, ठीक है ना, क्लियर है। और अगर आपका रिफ्लेक्शन पूछा जाए तो इसको बोला जाता है परावर्तन, ठीक है, क्या बोलते हैं, परावर्तन बोलते हैं। बताओ भाई अब इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जब भी जो टिंडल इफेक्ट होता है ना उसमें आपका स्कैटरिंग होती है लाइट की, याद रखना, काफी बढ़िया क्वेश्चन है, कई बच्चे इसको डिस्पर्जन लगा के आ जाते हैं, लेकिन जब प्रकाश का प्रकीर्णन होता है तब आपका टिंडल इफेक्ट देखने को मिलता है। इसमें बेसिकली क्या होता है कि जब लाइट रे पास करती हैं इसके थ्रू आपका, तो क्या होता है, स्कैटरिंग हो जाती है। जो आपका फाइन पार्टिकल्स होते हैं टिंडल इफेक्ट में क्या होता है, फाइन पार्टिकल्स रहते हैं, तो फाइन पार्टिकल जहां भी प्रेजेंट होंगे तो वहां पर आपका क्या होगा, जो लाइट होती है वो क्या कर जाएगी आपकी फाइन पार्टिकल से टकराने के बाद, स्ट्राइक करने के बाद स्कैटर कर जाती है, ठीक है। और यही फेनोमेनन स्कैटरिंग ऑफ लाइट का हमें देखने को मिलता है स्काई में, ठीक है। स्काई में भी आपके क्या होते हैं, फाइन पार्टिकल्स, फाइन पार्टिकल यानी कि बहुत छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं, और उससे जब लाइट टकराती है तो ब्लू कलर की लाइट की सबसे छोटी वेवलेंथ होती है, और वो क्या करती है आपका फिर स्कैटर कर जाती है पूरे स्काई में, क्योंकि जो फाइन पार्टिकल्स की वेवलेंथ है वो आपका ब्लू कलर की लाइट की वेवलेंथ के इक्वल होती है, ठीक है। तो ये चीज़ है, राइट आंसर हमारा स्कैटरिंग हो जाएगा। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं, तो क्या है भाई, image formed by a plane mirror is always. तो ये तो पता ही होगा सबको कि प्लेन मिरर जो होता है उससे इमेज हमारी कैसी फॉर्म हो रही होती है। चलो बताओ इसका राइट आंसर बताओ क्या होगा। तो भाई वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज जो है वो प्लेन मिरर में हमें देखने को मिलती है। पहली बात कैसी होगी, वर्चुअल एंड इरेक्ट। अब आपको ये समझ में आता होगा वर्चुअल एंड इरेक्ट का मतलब क्या है। ये जब आपका, जब भी आप किसी मिरर में देखते हो इमेज तो वो आपको अपोजिट साइड दिखती है ना। जब भी मैंने आपसे बोला है अपोजिट साइड कोई भी इमेज हमें दिखेगी और वो हमेशा कैसी होगी, वर्चुअल होगी। तो आप ये लॉजिक लगा सकते हो। मैंने ऊपर जितनी बातें बताई है ना, वो सब दिमाग में बैठा लो, आप अगर उन पर विचार करोगे तो सारे क्वेश्चंस हो जाएंगे। वर्चुअल एंड इरेक्ट होगी, इरेक्ट क्यों होगी? क्योंकि आप जैसे आपका जहाँ पे सर होता है वहीं आपको अपना सर दिखता है ना, तो भाई इरेक्ट होगी। देन एक कंडीशन और होती है, आपका जो लेफ्ट हैंड होता है वो आपको राइट हैंड दिखेगा मिरर में, तो इसको बोलते हैं लेटरल इन्वर्जन। तो आपका जो प्लेन मिरर में है वो लेटरल इन्वर्टेड इमेज दिखती है, ये भी याद रखना, लेटरल इन्वर्टेड इमेज हमें मिरर में देखने को मिलती है, ठीक है। और तो कुछ है नहीं, जितनी आप जितनी दूर यहाँ पे खड़े होगे उतनी दूर आपको अपनी इमेज दिखाई देगी। अगर आप अपने आप को पूरा देखना चाहते हो, आपकी हाई, आपकी हाइट एच है तो आप एच बाई टू हाइट का मिरर यूज़ कर सकते हो। ये सब चीज़ें आपकी प्लेन मिरर से पूछी जाती हैं, ठीक है। तो आज के क्वेश्चंस इतने ही रखते हैं। आई होप आपको अच्छे लगे होंगे एंड पूरी चीज़ें जो है क्लियर हो गई होंगी। तो अच्छे से रिवाइज करो आप चीज़ों को एंड हम मिलते हैं नेक्स्ट वाली क्लास में और भी अच्छे एमसीक्यूज़ के साथ जो आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। And thank you so much, God bless you all, take care, bye bye. And अच्छे से मेहनत करते रहिए, मेहनत का कोई सब्सटीट्यूट है नहीं। आई होप आप अपनी तरफ से बिल्कुल जी जान लगा रहे हो, मैथ्स की प्रैक्टिस करते रहो, रीजनिंग की करते रहो, चीज़ें रिवाइज करते रहो एंड बस एंड करेंगे। Thank you so much, God bless you all, take care and bye bye.